जौनपूर के मरियाहों कोतवाली छेत्र के जमालापूर छेत्र के गाउं के पडोज के युवक से बगल की यूती से दो साल से चला था प्रेम परसंट उसके बाद दोनों एक साथ जीने मरने की कसमे खाली उसके बाद मरियाहू तहसील में दोनों ने रचाई मंदिर में साधी आपको बताते चले कि लोग कहते हैं कि प्यार अंधा होता है लेकिन जिस तरीके से यह साधी हुई आज वास्तों में लग रहा है कि प्यार अंधा होता है प्यार के चक्कर में सारे रिष्टे तूड जाते हैं सुत्रों के हवाले से बदा चला कि प्रेमी प्रेमका का चाचा लगता था इस साधी से प्रेमी प्रेमका के गाउं में चर्चा का विशे बना हुआ है मरियाहू तहसिल में जब प्रेमी और प्रेमचा से मीडिया कर्मी ने पूछा तो प्रेमी ने बताया कि हमारा दो साल से प्रेम प्रसंग चला आता आज हम दोनों ने पती और पत्नी मान कर मरियाहू तहसिल में मंदिर में साधी कर रहे हैं आई देशे हैं क्या है पूरी रिपोर्ट? तो लड़की कहां की है यह बाजू की है आपकी बाजू की क्या लगती है यहाँ उसके क्या लगते हैं? कि उसके क्या लगते हैं यह बताई यह बताने क्या राजवर जोगा पूर दोधा दोधा पूर यह जो साधी कर रहे हो यह किस जगा कर रहे हैं और यह बताई क्या नाम है आपका रिस्मा कॉंस गाम है आपका जानती हैं क्या नाम है उम्र कितनी है आपकी अठारा साल आपके कितनी उम्र है 21 प्लस तो आप लोग को साथ कौन आया है मेरे ममी पपा मामा मामी सब आये हैं आपके साथ कौन आया है कोई नहीं आया है आप मतलब अकेली आई हैं घर से तो घर को लागे छोड़ दिये क्या नाम है आपका तो लड़की वाले नहीं आये उसके विसमा क्या कहना चाहिएं को लड़के ली नहीं आए तो मेरे रखने पड़ेगा नों कि अधाने मालूं कि रहा है कि काओं के हैं दोने लोगा है अगल बगल के हैं दूर के हैं नहीं बाज़ें पड़ोस के हैं